तो मैं आपके लिए लेके आया हूं बहुत ही अच्छी खबर, एक खुशखबरी है आपके लिए। दोस्तों ये खुशखबरी है NTA से national testing agency Delhi university के लिए, जो डुएट के एंट्रेंस एग्जामिनेशंस जो कि NTA national testing agency कराती है, दिल्ली यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट। आपको पता ही है कि मैं जामिया का, अलीगढ़ का, दिल्ली यूनिवर्सिटी का, आईपीयू का, बीएचयू का, अंबेडकर यूनिवर्सिटी का वीडियो बनाता हूं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। बहुत अच्छी खबर है कि आपने जो टेस्ट दिया है उसका आंसर किया गया है, और अगर आपको लगता है कि आपका क्वेश्चन सही है और NTA ने जो आंसर की दिया है गलत है तो उसको चैलेंज भी कर सकते हैं। देखिए डेट क्या है, पहले जो एग्जाम्स हुए थे एंट्रेंस एग्जामिनेशन 6 से लेके 11 सितंबर तक एंट्रेंस एग्जामिनेशन DUET के हुए थे, यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस एग्जामिनेशन हुए थे। अब NTA ने इसका क्वेश्चन पेपर के साथ आंसर की भी रिलीज कर दिया है। आप अपना कितना स्कोर किए हैं वो कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके अलावा आप अगर चाहते हैं कि क्वेश्चन पेपर को चैलेंज करना है तो आप 28 तारीख तक शाम को 5 बजे तक क्वेश्चंस को चैलेंज कर सकते हैं। कैसे चैलेंज करेंगे वो मैं 1 मिनट में आपको बताता हूं। लास्ट डेट होगा 28/9 को 5 बजे शाम तक। पेमेंट आप 28/9 को 11:50 तक कर सकते हैं। हर एक क्वेश्चन के लिए आपको 200 पेमेंट करना होगा। आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, बहुत कम ही कैंडिडेट्स होते हैं जो क्वेश्चन को चैलेंज करते हैं, लेकिन फिर भी आपको लगता है कि आपने सही बनाया है और आपके हिसाब से क्वेश्चन ए होना चाहिए, लेकिन NTA ने अगर उसको बी कर दिया है तो आप कंप्लेन कर सकते हैं, और अगर आप जीत गए तो आपको 200 रुपया जो है वापस मिल जाएगा। अगर आप हार गए तो 200 रुपया रख लेगी NTA। कैसे आपको करना है, सबसे पहले जाना है nta.ac.in पे, मैं लिंक दे दूंगा, ये देखिए लिंक दे दूंगा, कैंडिडेट की चैलेंज लॉगिन पेज पे। ठीक है, इस पे जाके आप क्या करिएगा कि क्रेडेंशियल डाल के, यानी यूजर आईडी पासवर्ड, आप password will be in the format, देखिए आपका ईयर है, मंथ है, उसके बाद डेट है, लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आपको कौन से कोर्स का करना है, जैसे आप बीएड के लिए कर रहे हैं, बीए के लिए कर रहे हैं, तो यहां सब्जेक्ट का ड्रॉप डाउन मेन्यू में सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्वेश्चंस आईडी देख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, उसके बाद option ID, nature of challenge क्या है, रिमार्क्स लिखना है इसमें, और उसका अगर डिटेल आपने सॉल्यूशन किया है, जैसे न्यूमेरिकल क्वेश्चन है तो कैसे आपने स्टेप बाय स्टेप बनाया है, उसको बना के आप उसको जेपीजी फॉर्मेट में इसको अपलोड भी कर सकते हैं। यानी आप डिटेल सॉल्यूशन के साथ क्वेश्चंस को, या कोई रेफरेंस है, थ्योरी है, उसका क्या रेफरेंस है, आपके हिसाब से वो क्यों आंसर होना चाहिए, उसको जेपीजी फॉर्मेट में बना के आप अपलोड भी कर सकते हैं या रिमार्क्स में लिख भी सकते हैं 150 कैरेक्टर में। और आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है, देखिए कैसे करना होगा, ये टिक करना होगा किसको आप चैलेंज कर रहे हैं। हर एक क्वेश्चन के लिए 200 रुपया आपको देने होंगे, डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से या नेट बैंकिंग से, तीनों मोड में से कोई एक मोड को अपना के आप पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो मोटा मोटी बात यह है कि जो आपने एंट्रेंस एग्जामिनेशन दिया है उसका आंसर किया गया है, जो कि ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पिछले साल की कितनी कट ऑफ रही है, इस साल अगर आपने मान लीजिएगा 100 में आपको 60 मिला है, तो पिछले साल अगर 50 कट ऑफ है तो इस साल आप क्वालिफाई कर जाएंगे। आंसर की से यह पता चलता है कि आपने कितना सही क्वेश्चन बनाया, कितना गलत किया है।
और गलत का निगेटिव मार्किंग होता है, वो सारे कैलकुलेशंस करके आपको ये पता चल जाता है कि कितना मार्क्स आएगा। फाइनल रैंक तो डिसाइड होगा ही बाद में, जब ये डेट जो लास्ट डेट है 28 के बाद रिजल्ट आपकी आएगी, क्योंकि 28 तक तो आपको चैलेंज ही करना है। तो चैलेंज करने के बाद एक दिन लेते हैं, एक दिन लेके 28 29 हो सकता है 30 तारीख को आपका रिजल्ट आ जाए या अक्टूबर में फर्स्ट वीक में रिजल्ट आ जाए, तो रैंक पता चल जाएगा, कट ऑफ ओरिजिनल आपको पता चल जाएगा। लेकिन वैसे बिना रिजल्ट के भी इस आंसर की से आप अपने आप को इवेल्युएट कर सकते हैं पास्ट एक्सपीरियंस से प्रीवियस ईयर के कट ऑफ पे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये आंसर की वाला न्यूज बहुत अच्छी लगी होगी। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, हम है राही ज्ञान के, फिर मिलेंगे चलते चलते। तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय दिल्ली यूनिवर्सिटी।